सरकार सौकते आपका रेशन न्यूज में मैं हूँ आपके साथ रितिक बुलेटिन की शुरुवात करेंगे आरजडी विधायकों ने विधान सभा के बाहर बिहार में बिगड़ते लॉर्ण ओडर को लेकर जमकर हंगामा किया विधायकों ने आरोप लगाते हुए सरकार कहा कि सरकार अपराधियों को सर्लोक्षन देने का काम कर रही है साथी उन्होंने बढ़ती महगाई को लेकर भी सरकार को आड़े हाथो लिया है ये जन्ता को केवल परिसान कर रही है जिस तरह से गजनी आया था और देश को लूटा था उसी तरह ये बीजेपी वाले आये हैं देश को रूट रहे हैं लेकिन ये सरकार इस तरह देश्टी किया कंपनी आये थी और देश को खुलाम कर लिया था परश्यें बंगाल चुनाओं को लेकर कॉंग्रस विदाय का जीत शर्मा ने अपनी प्रतिक्रिया दिया उन्होंने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि हमारा एक मात्र लक्ष है कि आगामी बंगाल चुनाओं में बीजेपी की सरकार बंगाल में ना बनने दे। यहीं नहीं उन्होंने मोधी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि सरकार ने युवाओं को रोजगार देने का एलान किया था मगर अब तक उसे मुकमल नहीं किया गया भार्ती जनता पार्टी को सत्ता में नहीं आने देंगे चाहिए जो भी करेंगे पूरे महागरवन्देन जो हम प्यार में अब देख रहे हैं वो मिल्जियो की इसलिए पिर गरवडिया बीजेपी के विदाएक संजय सरोग ने बंगाल चुनाव पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए ममता बेनरजी पर हमला बोला उन्होंने कहा कि बंगाल चुनाव के नतीजे बीजेपी के हक में होंगे इस दौरान उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव के बंगाल जाने से ही ममता बैनरजी को कोई फाइदा नहीं होने वाला वह पहले ही आत्मसमरपण कर चुके हैं को जाए गया कोंग्रेस के परचार करें नहीं करें बंगार में इन्लों का सुप्राहाँ है कैसीर ही पहले मता बनरजी के पाउज जा कर जा के से और गुरुबार को सदन की कारेवाही के दौराद हम पार्टी के अध्यक्ष जीतनराम मांजी ने व्रिधा पेंशन बढ़ाने की बात कहीं उन्होंने कहा कि सरकार को व्रिधा पेंशन बढ़ाकर पंदरा सो रुपए करनी चाहिए ताकि उन्हें कोई परिशानी ना हो यही नहीं मांजी ने बारा नए विधान पारिशदों में हमको जगार नहीं देने पर भी नाराजगी जताई है जो हमारे बुजुर्ग हैं जो हमारे विध्रवा देजिया हैं वो सबका भी समाज और विहार के विकास में जो यह दान है अब इस परकार के लोग को अगर पिंशन न दिया जाए तो वा नायतिक कार्ज है इसलिए हमने कहा कि ठीक है हमारी मालिय इसकी बहुत अच्छी नहीं है हम तीन हजार नहीं दे सकते हैं रहा हजार नहीं दे सकते हैं इसलिए कम से कम 15 यानि 1,500 रुप्या माझ बिहार विधान मंडल में बजट सत्र के दौरान पटना के एक नीजी स्कूल की चात्राओं को विधान परिशद में कारेवाही देखने के लिए अमंतरुत किया गया है कि जब भी विधान मंडल का सत्र चलता है तो उस दोरान बिहार के विभिन स्कूल के बच्चों को सदन की कारेवाही देखने के लिए बुलाया जाता है। कुरोना काल में गुरुवार को पहली बार कोविड-19 के गाइडलाइन्स का पालन करते हुए स्कूली चात्राय बिहार विधान परिशद में सदन की कारेवाही देखने पहुंचें। बिहार विधान परिशद पहुंचे जेडियो एमलसी उपेंद्र कुश्वा ने सूबे के मुख्या नितीश कुमार की जम कर तारीव के उन्होंने कहा कि सेम नितीश के नित्रतवों में बिहार तरक्की कर रहा है। इस दोरान उन्होंने राज्य की सिक्षा विवस्ता पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि सूबे के मुख्या ने शिक्षित बिहार का जो सपना देखा है उसे धरातल पर भी पूरा क्या जा रहा है। अशराबंदी कानुन के उलंगन मामले में विपक्षण के निशाने पर आएं मंतरी राम सुरत राय के भाई हंसलाल राय की ग्रफतारी की कवायद तेज हो गई है मुझफवर पुर पुलिस नहीं मंतरी के भाई समेथ 10 आरोपियों की ग्रफतारी वारंट के लिए कोट में अरजी दी है आपको बता दे कि इस मामले को लेकर लगातार नितीश सरकार की फजीहत हो रही है तेजस्वी आदव लगातार इस मामले में कारवाई की मांग कर रहे है वही मंतरी के परखास्तकी की मांग पर पूरा विपक्षल लगातार हंगामा कर रहा है बियार में पंचाय चुनाव के सुखबुगाहट तेज हो गई है ऐसे में अपराधी भी अब दिन दहाडे घटनाव को अंजाम देने से बाज नहीं आ रहे है दरसल चुनावों में वर्चस्व को लेकर अकसर दो गोटों में हिंसत जड़प होती रहती है इसे का एक नमुना भिहार के सहरसा जिली के कचहरी ओपी धनाक शेतर में देखने को मिला जहां मुखिया के बतीजे नहीं मुखिया के साथ मार पीट की इतरही रही उनसे दो लाग की रंगदारी की मांग करते हुए इस बार चुनाव नहीं लड़ने की भी उसे धमकी देदी जाशी सरस्व नर्य मारे की लिए टकाव ममर के हमरा से दूर लाख पीट लिए भूजपुर जिले में अपराद चरम पर है यहां सरयाम अपराधी आए दिन अपराद को अंजाम देने में लगे हैं ताजा मामला मुफसिल थानक शेतर के जमीरा गाउं का है जहां हतियार बंद अपराधीयों ने एक युवक को गोली मार दी जिसके बाद उसे आनन फानन में इलाज के लिए सदरस्पता लाया गया जहां प्रातमी कुप्चार के बाद उसे बहतर इलाज के लिए पटना रेफर किया गया होई सूशना मिलने के बाद मौके पर कहुंचे, पलिस मामले की शानबिल में जुढ ग़ी है परादियों ने नाबालिक बेटे से दुशकर्म के मामले में कोट ने नौ लोगों को उम्रक्याद की सदा सुनाई मामले में कुल पंदरा लोग अभियुक्त बनाए गए थे जिनमें चार को साक्ष्वे के अभाव में बरी कर दिया गया इसे दौरान अपराधियों ने डौक्टर को बंदग बनाकर पत्नी और नाबालिक बच्ची के साथ सामोहिक दुशकर्म किया था कि अध्याओं को जो दोसी पाए गए हैं सभी को उम्रक्याद की सजा अंतिम सांस तक उम्रक्याद की सजा यह कौन-कौन लोग है पश्यमी चंपारें जिले के बगहा में बिहार पुलिस की परिक्षा देनी गई एक चात्रा को अगवा कर टेंपो चालक ने उसके साथ दुशकर्म किया और फिर हत्या कर दी गुरवार को चात्रा कर शब नहर की नारे पड़ा मिला बताया जा रहा है कि मृतका के चोहरे पर तेजाब डाला गया था ताकि उसकी शिनात्त ना हो सके वह अब इस पूरे मामले के विरोध में शहरवासियों ने पुलिस की कारे शैली पर सवाल कड़ी करते हुए प्रदर्शन किया गौर तलब हो की बीते 14 मार्च को इस गटना को अंजाम दिया गया था लेकिन अब तक आरोपी पुलिस की गिरफतर से बाहर है पुलिस का कहना है कि मामले में करवाई जारी है खगडिया के बबूर बनना दियारा में जमीन विववाद में वर्चस्व को लेकर दो गुटों में जम कर गोली बारी हुई जिसमें एक युवग को गोली लग गई वहीं गोली लगने से युवग बुरी तरह घायल हो गया है जिसे आनन फानन में रेफरल अस्पताल गोगरी में भरती कराया गया जहां पुलिस ने हर नौत में लूट पार्ट करने वाले तीन अपराधियों को धर्द बोचा तो वहीं दूसरी और पुलिस ने दीप नागर में कपड़ा कारोबार की आड में अवैद शराब का कारोबार का भी उद्भेदन किया जिसके बाद मकान को सील कर दिया गया आपको बता दे कि मौके से शराब तसकरी में सनलिप्त दो लोगों को गिरफतार किया गया है जब कि आड में वीदेशी शराब को बाहर से लाकर ये उसको बेचते थे तटकाल उनको और उनकी पत्नी की गिरफतारी हुए मौके वाजदास से और जो अस्थान है ब्रामदेगी अस्थान को हम लोग वी दिवस सील किये हैं और इसमें